हेलो गाइस, क्या आपका बजट है दस हज़ार और आप खोज रहे हैं बेस्ट कैमरा, बेस्ट प्रोसेसर और ओवरऑल सभी फीचर से लैस एक स्मार्टफोन, तो ऐसे में आज का ये वीडियो आपका बहुत मदद कर सकता है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं best smartphones under ten thousand in India के ऊपर। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को एक छोटे से इंट्रो के बाद। तो दोस्तों हमारे लिस्ट में तीसरे नंबर पर जो स्मार्टफोन है उसका नाम है Realme Narzo twenty A। दोस्तों इस फ़ोन के रियर में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है twelve plus two plus two megapixel का। और दोस्तों अगर बात करें इस फ़ोन के फ्रंट कैमरा की तो एट मेगापिक्सल के एक सेंसर के साथ ये कैमरा आपको देखने को मिलता है। और दोस्तों अगर बात करें इस फ़ोन के डिस्प्ले की तो सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का एक एच डी प्लस डिस्प्ले आपको इसके साथ में ऑफर किया जाता है। और दोस्तों इस फ़ोन के मेन कंपार्टमेंट प्रोसेसर की बात करें तो स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर के साथ साथ आपको पाँच हज़ार एम ए एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलती है थर्टी वाट फास्ट चार्जिंग के साथ में। और दोस्तों अगर इस फ़ोन को आप ख़रीदने के लिए जाते हैं चार जी बी रैम चौंसठ जी बी वाले वेरिएंट के साथ में तो इसका प्राइस आपको पड़ेगा nine thousand four hundred ninety nine rupees. अब दोस्तों अगर बात करें हम अपने लिस्ट के दूसरे स्मार्टफोन की तो उसका नाम है Redmi nine Prime। दोस्तों इस फ़ोन के रियर में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसमें कि सेंसर्स मिलते हैं thirteen plus eight plus five plus two megapixel का। और दोस्तों अगर बात करें इस फ़ोन के फ्रंट कैमरा की तो एट मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। और अगर इस फ़ोन के डिस्प्ले की तरफ बढ़े तो सिक्स पॉइंट फाइव थ्री inch का एक full H D plus display देखने को मिलता है। और दोस्तों अगर इस फ़ोन के बैटरी कंपार्टमेंट की बात करें तो पाँच हज़ार बीस एम ए एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, साथ ही अठारह वाट का एक फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलता है। और दोस्तों अगर इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात करें तो मीडियाटेक हीलियो जी एट्टी का प्रोसेसर आपको इसके साथ में ऑफ़र किया जाता है। और दोस्तों अगर ख़रीदने के लिए जाइएगा इस स्मार्टफोन को आप four G B RAM sixty four G B वाले वेरिएंट के साथ में तो ये फ़ोन आपको पड़ेगा nine thousand nine hundred ninety nine rupees का। अब दोस्तों अगर हम बात करें अपने लिस्ट के पहले स्मार्टफोन की तो उसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी एफ ट्वेल्व। दोस्तों इस फ़ोन के साथ में आपको एक्सिनोस नाइन ऑक्टा का प्रोसेसर देखने को मिल सक मिल जाता है। और दोस्तों अगर बात करें इस फ़ोन के रियर कैमरा की तो रियर में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है forty eight plus five plus two plus two megapixel के सेंसर्स के साथ में। और दोस्तों इस फ़ोन के अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो एट मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। और साथ ही अगर इसके डिस्प्ले की बात करें तो इसके साथ में आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का I P S L C D panel देखने को मिलता है, जिसके साथ में आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलता है।
और दोस्तों अगर आप रिफ्रेश रेट के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो मिल जाएगा, जाके आप ज़रूर से देख लीजिएगा। अब दोस्तों अगर बात करें अपने इस फ़ोन के बैटरी कंपार्टमेंट की, तो इस फ़ोन में आपको छः हज़ार एम ए एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है, जिसमें कि आपको थर्टी what का फास्ट चार्जर भी देखने को मिलता है। और दोस्तों अगर आप ख़रीदने जाइएगा इस फ़ोन का four G B RAM sixty four G B वाला वेरिएंट, तो आपको पड़ेगा दस हज़ार दो सौ रुपया का फ्लिपकार्ट के ऊपर। तो दोस्तों यही तीन स्मार्टफोन्स आज के इस वीडियो में हमने रखा है। आपको कैसा लगा हमें ज़रूर से बताइएगा कमेंट बॉक्स में। फिलहाल आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।